हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों, आज का सेशन स्टार्ट हो चुका है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तों वीडियो को अपने मित्रों तक शेयर जरूर करना है। ये सेशन रोज अपना रात्रि नौ बजे होता है और हम दोस्तों यहाँ पर पढ़ रहे हैं कहानी को, ठीक है। कहानी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया तो सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, ठीक है। इससे होगा क्या कि अगर आप दोस्तों TGT, PGT, junior TET, Punjab नेस पंजाब दोस्तों मास्टर कैडर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, hptet की कर रहे हैं, या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपका हिंदी साहित्य पूछा जाता है, हिंदी व्याकरण पूछा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों उसके लिए अपन ने एक बढ़िया कोर्स लॉन्च किया है। अभी कोर्स को आप ग्यारह सौ निन्यानवे में परचेस करके दोस्तों अपना अध्ययन कर सकते हो, ठीक है। तो जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया है वो जल्दी से लाइक कर दो। और दोस्तों स्टार्ट हो चुका है आज का इस सेशन, है ना। स्टार्ट करते हैं, चलिए देखते हैं आज के प्रश्नों का। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को आपने डाउनलोड कर लिया होगा, नहीं किया तो डाउनलोड कर लें, है ना। बंग महिला का असली नाम क्या था, आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक एक सौ ग्यारह में बंग महिला का असली नाम क्या था, ये आज का आपका क्वेश्चन है, है ना। चार विकल्प भी हमारे लिए दिए गए हैं। बंग महिला का असली नाम भी आपको चयन करना है। सभी लोग बताएंगे, मामूनी, राजेंद्र बाला घोष, विद्यावती या फिर रामेश्वरी देवी। बंग महिला का, है ना, बंग महिला का असली नाम बताना है। सही है प्रीति जी, बिल्कुल अच्छे हैं, है ना। बंग महिला का असली नाम क्या था ये आपको बताना है। एक सौ ग्यारह में सभी लोग चयन करेंगे और यहां पर आपका बिल्कुल सही उत्तर चला जाता है। बोले सर बंग महिला का तो कई बार पूछा गया और उत्तर है राजेंद्र बाला घोष, ठीक है। बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। बंग महिला का असली नाम राजेंद्र बाला घोष था और ये मिर्जापुर निवासी बाबू पूर्णचंद की धर्मपत्नी थी दोस्तों। और राजेंद्र बाला घोष यानी कि बंग महिला को हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका स्वीकार किया जाता है। अब आपसे कभी क्वेश्चन भी यहाँ से पूछा जाए कि हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका स्वीकार किया जाता है किसको, तो आप क्या बताओगे, बंग महिला को। इनके द्वारा रचित कहानियां हैं चंद्रदेव से मेरी बातें, कुंभ में छोटी बहू, दुलाई वाली और दालिया, है ना, ये इनकी मानी जाती हैं दोस्तों। तो इनको अपन को याद रखना है ना। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपको चयन करना है। सभी साथियों ने ऐप को डाउनलोड तो कर ही लिया होगा। इंदुमती किसकी छाया मानी जाती है, इंदुमती बताना है। सभी लोग बताएंगे। मेघा यादव जी, मेघा साहब जी बताइए, इंदुमती किसकी छाया मानी जाती है। प्रश्न क्रमांक एक सौ बारह में, एक सौ बारह में सभी लोग बताना है।
वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दें। जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना है वो जल्दी एडमिशन लेकर के, अभी आप, आपके लिए पर्याप्त समय है, एडमिशन लेकर के अध्ययन बहुत अच्छा कर सकते हो, ठीक है। इंदुमती किसकी छाया मानी जाती है, है ना? ओथेलो की, टेम्पेस्ट की, मैकबेथ की या फिर मर्चेंट ऑफ वेनिस की। यानी कि 112 में आपको चयन करना है, इंदुमती किसकी छाया मानी जाती है, इंदुमती किसकी छाया मानी जाती है। और यहां पर इंदुमती आपने पूछा है आपसे, तो आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये टेम्पेस्ट की, है ना, टेम्पेस्ट की छाया मानी जाती है, सी नंबर। इंदुमती के रचनाकार कौन है? किशोरी लाल गोस्वामी। किशोरी लाल गोस्वामी और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे हिंदी की प्रथम दोस्तों है ना कहानी माना है। ये तो आपको पता ही है, हिंदी की, हिंदी की मौलिक कहानी ना मानकर शेक्सपियर के नामक टेम्पेस्ट का छाया अनुवाद माना जाता है। 1900 ईस्वी में प्रकाशित इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? किशोरी लाल गोस्वामी, है ना। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, इनमें से, इनमें प्रवासी कहानीकार कौन है? इनमें से प्रवासी कहानीकार कौन है? प्रवासी कहानीकार के बारे में आपको चयन करना है। विभूति नारायण राय, ममता कालिया, तेजेंद्र शर्मा या फिर रविंद्र कालिया। यानी कि प्रवासी कहानीकार आपको चयन करना है। 113 का उत्तर बताना है। बताइए प्रवासी कहानीकार कौन है? 113 में आपका राइट आंसर आपको चयन करना है और उत्तर चला जाता है दोस्तों, प्रवासी कहानीकार की बात है तो उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर बी की तरफ, यानी कि तेजेंद्र शर्मा, है ना। तेजेंद्र शर्मा आपका बिल्कुल सही है, ये प्रवासी कहानीकार है। तेजेंद्र शर्मा, इनको याद रखना, ठीक है, ये प्रवासी कहानीकार हैं। और तेजेंद्र शर्मा ब्रिटेन में बसे भारतीय मूल के हिंदी कवि हैं, लेखक, नाटककार, कहानीकार हैं दोस्तों। और इनके द्वारा प्रकाशित कहानी संग्रह है डिबरी टाइट, देह की कीमत, ये क्या हो गया, पापोट के रंग, बेघर आंबे, सीधी रेखा की परतें, कब्र का मुनाफा, दीवारों में रास्ता, ये सभी माने जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, हिंदी का ऐसा कौन सा निबंधकार है जिसके ध्यान में लिखते समय बाण और दंडी रहा करते थे? एक क्वेश्चन अलग से आपसे पूछ लिया गया है। हिंदी का ऐसा कौन सा निबंधकार है, सभी लोग बताएंगे। हिंदी का ऐसा कौन सा निबंधकार है जिसके ध्यान में लिखते हुए लिखते समय बाण और दंडी दोस्तों रहा करते थे? 114 में रामचंद्र शुक्ल जी हैं, गोविंद नारायण मिश्र हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी या चंद्रधर शर्मा गुलेरी। कौन है 114 में?
और हिंदी का ऐसा कौन सा निबंधकार है, है ना, उस निबंधकार के बारे में आपने बताया है, बिल्कुल सही आंसर बताया 114 में, और वो आंसर है दोस्तों गोविंद नारायण मिश्र, यानी सी नंबर। ठीक है, हिंदी का ऐसा कौन सा निबंधकार है जिसके ध्यान में लिखते समय बाण और दंडी रहा करते हैं थे, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया और उत्तर चला जाता है गोविंद नारायण मिश्र। गोविंद नारायण मिश्र यानी कि सी नंबर आपका सही है। गोविंद नारायण मिश्र हिंदी के ऐसे निबंधकार थे जिनके ध्यान में लिखते समय बाण और दंडी रहा करते थे। ठीक है, इनके बारे में शुक्ल जी ने कहा कि इनके गद्य को समास अनुप्रास में गुनते शब्द गुच्छों का एक अटाला समझिए। इनके द्वारा रचित निबंध में प्राकृत विचार, विभक्ति विचार, है ना, कवि और चित्रकार आदि आते हैं। दोस्तों आधुनिक खोजों के अनुसार पहली मौलिक कहानी कौन सी है? आधुनिक खोजों के अनुसार पहली मौलिक कहानी कौन सी मानी जाती है? 115 में आपको चयन करना है। बैच नंबर सेकंड वालों का कल टेस्ट है, ठीक है, ये आपको याद रख लेना है। बाण और दंडी, ये बाण कभी बाण नहीं पढ़े आपने, दंडी नहीं पढ़े, दंडी संस्कृता के आचार दंडी, है ना, वो रहा करते थे, है ना। कोई अपन जैसे कोई चीज लिखते, अब आप कोई लिखते हो तो आपके मन में महात्मा गांधी के विचार रहते हैं, है ना, ऐसे ही। आधुनिक खोजों के अनुसार पहली मौलिक कहानी कौन सी है? तो पहली मौलिक कहानी जो आपकी मानी जाती है वो मानी जाती है दोस्तों कौन सी? बहुत बढ़िया, राइट आंसर की ओर जा रहे हैं आप लोग। आपका उत्तर है एक टोकरी भर मिट्टी से सपरे। एक टोकरी भर मिट्टी से सपरे, सपरे से क्या बनेगा? सपरे से बनेगा दोस्तों सपरे, यानी कि डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। एक टोकरी भर मिट्टी आधुनिक खोजों के अनुसार पहली मौलिक कहानी देवी प्रसाद वर्मा द्वारा रचित सप्रे हैं, माधव प्रसाद सप्रे हैं, सप्रे, एक टोकरी भर मिट्टी, है ना। विभिन्न विद्वानों ने एक टोकरी भर मिट्टी को सन 1901 में छत्तीसगढ़ मित्र में प्रकाशित प्रथम कहानी स्वीकार किया। बताइए एक टोकरी भर मिट्टी के रचनाकार कौन है? माधवराव सप्रे हैं, है ना, माधवराव सप्रे, माधवराव सप्रे हैं, ये देवी प्रसाद नहीं, माधवराव सप्रे, एक टोकरी भर मिट्टी से सप्रे, ठीक है। तो ये डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। कहानीकार के रूप में विख्यात पुरातत्ववेत्ता हैं तो कौन है? कहानीकार के रूप में विख्यात पुरातत्ववेत्ता कौन है? प्रश्न क्रमांक 116, कहानीकार के रूप में विख्यात पुरातत्ववेत्ता, पुरातत्ववेत्ता बताना है कौन है? गुलेरी जी हैं, विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक हैं, पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी हैं, या फिर राजा राधिका रमन प्रसाद हैं, कौन है? प्रश्न क्रमांक 116, और 116 का उत्तर आपको चयन करना है। राइट आंसर आपका चला जाएगा दोस्तों, कहाँ पर जाएगा? विकल्प नंबर एक, एक यानी कि पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी, है ना, ये नंबर आपका बिल्कुल सही है। कहानीकार के रूप में विख्यात पुरातत्ववेत्ता हैं पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी, और ये नंबर आपका राइट आंसर है। ठीक है, गुलेरी जी, इन्होंने दोस्तों कहानियां लिखी हैं, आपने पढ़ा होगा, बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन और उसने कहा था, है ना, ये कहानियां पढ़ी हैं आपने गुलेरी जी की। और कहानीकार के रूप में विख्यात पुरातत्ववेत्ता पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी, और गुलेरी जी के द्वारा रचित कहानियों में सुखमय जीवन, है ना, बुद्धू का कांटा और उसने कहा था, ये फ्लैशबैक शैली में लिखी गई दोस्तों। उसने कहा था, है ना, उसने कहा था कि मेरे पति की रक्षा, युद्ध में मेरे पति की रक्षा करना, है ना, तो ये अपन को पढ़ना है। इसी प्रकार से बढ़ते हैं आगे, आगे के प्रश्नों को देखते हैं। सभी लोगों को बताना है दोस्तों कि प्रेमचंद की कहानियों की संख्या लगभग कितनी है। प्रेमचंद की कहानियों की संख्या लगभग कितनी है? 117 में 200, 300, 400 या फिर 500। प्रेमचंद की कहानियों की संख्या कितनी है, सभी लोग बताएंगे। और यहाँ पर आपका प्रेमचंद की कहानियों की संख्या लगभग, लगभग कितनी है? लगभग है दोस्तों 300। कितनी है? 300, है ना, लगभग 300 है, यानी कि उत्तर बी की तरफ जाता हुआ। प्रेमचंद ने लगभग 300 कहानियां लिखी हैं, जो अब मानसरोवर शीर्षक से 8 भागों में प्रकाशित हैं दोस्तों। कितने भागों में हैं? 8 भागों में प्रकाशित हैं। कौन सी कहानी घटना प्रधान है? कौन सी कहानी घटना प्रधान है? आत्माराम, आत्मसंगीत, पंच परमेश्वर या फिर जादू, यानी कि 118। कौन सी कहानी घटना प्रधान है? कौन सी कहानी घटना प्रधान है? 118 का उत्तर आपको चयन करना है। आत्माराम है, आत्मसंगीत, पंच परमेश्वर या फिर जादू। और आपका बिल्कुल सही है, कौन सी कहानी घटना प्रधान है? घटना प्रधान आपसे पूछी गई, तो ये कहानी है दोस्तों कौन सी? पंच परमेश्वर। ये कहानी घटना प्रधान है। प्रेमचंद द्वारा रचित पंच परमेश्वर कहानी घटना प्रधान है। इस कहानी के प्रमुख पात्र जुम्मन शेख और अलगू चौधरी में गाढ़ी मित्रता है। दोनों एक दूसरे का सहयोग करते थे। दोनों में एक दूसरे पर अटल विश्वास था। प्रेमचंद द्वारा रचित अन्य कहानी नमक का दरोगा है, सज्जनता का दंड है, बूढ़ी काकी, शतरंज के खिलाड़ी, पूस की रात, सदगति आदि मानी जाती हैं दोस्तों। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, झबरा। झबरा नहीं, ये क्या है? जबरा, है ना। जबरा किस कहानी का पात्र है?
जबरा किस कहानी का पात्र है, ये आपको 119 में आप लोग बताएंगे। सभी लोग चयन करेंगे। वीडियो को एक बार सभी लोग लाइक कर दो। जिन भी साथियों ने सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया वो आज ही ऐप को डाउनलोड कर ले। जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना, अभी आपके पास हर एग्जाम के लिए टाइम है, समय भी आपके पास है, बढ़िया आराम से पढ़िए और दोस्तों आगे बढ़ते रहिए, है ना। जबरा किस कहानी का पात्र है ये आपको यहाँ पर बताना है। 119 लगभग सभी लोगों को पता है। और जबरा किस कहानी का पात्र ये पूछा गया तो उत्तर चला जाता है पूस की रात। पूस की रात यानी कि आपका उत्तर बी नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है। जबरा प्रेमचंद द्वारा रचित कहानी पूस की रात का पात्र है और इसके अन्य प्रमुख पात्र में दोस्तों हल्कू, मुन्नी, कहानी में जबरा एक कुत्ते का नाम है, है ना, जबरा एक कुत्ते का नाम है, तो ये तो आपको पता ही है। प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है, बताइए। प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है, 120 में आपको चयन करना है। गुंडा कहानी ये किसकी है, प्रसाद की। बोले गुंडा का प्रसाद, गुंडा का प्रसाद आप लोगों को चाहिए, गुंडा का प्रसाद, है ना, नहीं चाहिए ना, गुंडा का प्रसाद नहीं चाहिए, है ना। तो प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है ये आपको चयन करना है, ठीक है। सल्तनत युग, मुगल शासकों का युग, विक्टोरिया का शासन, ईस्ट इंडिया कंपनी का समय, है ना। इनमें से आपको चयन करके दोस्तों आगे बढ़ना है। और बिल्कुल सही आंसर है कि सर जो गुंडा कहानी है ये जयशंकर प्रसाद की है, ये तो बिल्कुल सही है, है ना। लेकिन आपको पता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो समय है ये दोस्तों गुंडे गुंडा कहानी के इतिहास, गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का ये पूछा गया था, तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी का समय दोस्तों इसमें इसका चित्रण किया गया है ईस्ट इंडिया के समय का, ठीक है। प्रसाद की गुंडा कहानी में ईस्ट इंडिया कंपनी का समय का चित्रण है और इस कहानी के प्रमुख पात्र में दोस्तों ननकू से हैं। प्रसाद द्वारा रचित अन्य कहानियों में पत्थर की पुकार, उस पार का योगी, है ना, चंदा, देवदासी, ममता, घीसू, चूड़ी वाली बिसाती, सालबती, ठीक है, मधुआ पुरस्कार, छोटा जादूगर, ये मानी जाती है इनकी कहानियों में, ठीक है। पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक कौन हैं? पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक कौन है? प्रश्न क्रमांक 121 में, ठीक है। और ऐसे कौन से साथी हैं जिन्होंने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को, है ना। पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक का नाम बताना, 121 का उत्तर बताना है। सभी लोग दोस्तों कोर्स में आराम से एडमिशन ले लो, जहां पर आपको ट्रिकी वीडियो भी मिलेंगे, डाउट्स वाले वीडियो भी मिलेंगे, है ना। जो शाम को 5 बजे लाइव क्लास होती है वो लाइव क्लासें भी मिलेंगी आपको, है ना। ग्रुप में अलग है तो ग्रुप में भी शामिल किया जाएगा, जहां पर आप डिस्कशन भी कर सकते हो। तो सभी साथी जिनको भी लेना है और एडमिशन लेना है, पढ़ाई बहुत अच्छे से करना है, तो वो आज ही दोस्तों एडमिशन लें और अपनी तैयारी को बहुत अच्छा बनाएं। पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक कौन है? उत्तर चला जाता है यशपाल। यशपाल यानी कि सी नंबर।
सी आपने अगर बताया तो यशपाल आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, सी नंबर सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आज पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले जो लेखक हैं वो लेखक हैं यशपाल, और यशपाल द्वारा रचित कृतियां हैं दिव्या, देशद्रोही, झूठा सच, है ना, दादा कामरेड, अमिता, मनुष्य के रूप, तेरी मेरी उसकी बात, ये सारी की सारी इनकी रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, राजस्थानी परिवेश में प्रेम की निगूढ़, प्रेम की निगूढ़ अभिव्यक्ति कहानी में हुई है, तो किस कहानी में हुई है? एक सौ बाईस, एक सौ बाईस का बताना है आपको, किस कहानी में हुई है? राजस्थानी परिवेश में प्रेम की निगूढ़ अभिव्यक्ति किस कहानी में हुई है? एक सौ बाईस में। और एक सौ बाईस में आपका राइट आंसर चला जाता है दोस्तों गदल। कौन सी? गदल। राजस्थानी परिवेश में प्रेम की निगूढ़ अभिव्यक्ति वो हुई है, वो हुई है दोस्तों गदल में। किसमें? गदल, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, ये नंबर आपका राइट आंसर है, है ना। यहाँ पर देखो राजस्थानी परिवेश में प्रेम की निगूढ़ अभिव्यक्ति गदल कहानी में है और इस कहानी के लेखक हैं रांगेय राघव, है ना। इनके द्वारा रचित कृतियां हैं दोस्तों कब तक पुकारूं, मुर्दों का टीला, रत्ना की बात और पथ का पाप। कब तक पुकारूं ये भी आपको पता है रांगेय राघव, मुर्दों का टीला भी आपको पता है, रत्ना की बात और पथ का पाप, ये सारी की सारी रचनाएं अपन को याद करना है, है ना। नई कहानी की विशेष उपलब्धि किस क्षेत्र में रही है? नई कहानी की विशेष उपलब्धि जल्दी से बताइए। एक सौ तेईस का आंसर। बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में, महानगरीय सत्रांश के चित्रण में, व्यक्ति के अकेलेपन के चित्रण में, इन सभी को आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे एक सौ तेईस का आंसर क्या हो जाएगा। राजनीतिक मोह भंग के चित्रण में बताएं सभी लोग। नई कहानी की विशेष उपलब्धि किस क्षेत्र में रही है? एक सौ तेईस का आंसर। और उत्तर चला जाता है, वो चला जाता है ए नंबर की तरफ। ए नंबर यानी कि बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में, बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में, और ये आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। ये नंबर आपका बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में, ये नंबर राइट आंसर चला जाता है। नई कहानी की विशेष उपलब्धि बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में रही है, है ना। और आगे यहाँ पर देखते हैं हम, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी की प्रथम कहानी किसे मानते हैं? एक सौ चौबीस में आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी की प्रथम कहानी किससे मानते हैं? ग्यारह वर्ष के समय को, इंदुमती को, है ना, दुलाई वाली, या फिर दोस्तों गुलबहार। आचार्य रामचंद्र शुक्ल किसे मानते हैं, ये आपको चयन करना है।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी की प्रथम कहानी किससे मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी की प्रथम कहानी किससे मानते हैं? और किसे मानते हैं की बात है तो उत्तर चला जाता है इंदुमती को। किसे? इंदुमती को। और बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, B number Indumati right answer. Acharya Ramchandra Shukla ने हिंदी की प्रथम कहानी सन उन्नीस सौ ईस्वी में किशोरी लाल गोस्वामी द्वारा रचित इंदुमती को माना है, है ना, जबकि बच्चन सिंह ने अठारह सौ सतासी ईस्वी में किशोरी लाल गोस्वामी द्वारा रचित प्रणयनी परिणय को तथा देवी प्रसाद वर्मा ने सन उन्नीस सौ इक्कीस में, है ना, माधवराव सप्रे द्वारा रचित एक टोकरी भर मिट्टी को हिंदी की प्रथम कहानी माना। ये भी अपन को याद करना है, ठीक है, इसको याद रखना है दोस्तों, है ना। ये देवी प्रसाद वर्मा ने माना है, इसको देवी प्रसाद वर्मा ने माना है और ये माधवराव सप्रे की है दोस्तों, है ना। एक टोकरी भर मिट्टी एक इसके रचनाकार कौन है? माधवराव सप्रे हैं और देवी प्रसाद वर्मा ने इसे हिंदी की प्रथम कहानी माना है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब आपको बताना है इनमें शिव मूर्ति की कहानी नहीं है तो कौन सी नहीं है? एक सौ पच्चीस, इनमें से शिवमूर्ति की कहानी नहीं है तो कौन सी नहीं है? भरतनाट्यम, त्रिया चरित्र, कसाई बाड़ा, अकर्मक क्रिया। एक सौ पच्चीस, शिवमूर्ति की कहानी नहीं है तो कौन सी नहीं है? शिवमूर्ति की कहानी कौन सी नहीं है? और उत्तर चला जाता है दोस्तों अकर्मक क्रिया, ये नहीं है इनकी। भरतनाट्यम है, कसाईवाड़ा है, त्रिया चरित्र भी इनकी कहानी है, लेकिन कौन सी नहीं है? अकर्मक क्रिया नहीं है। अकर्मक क्रिया शिवमूर्ति की कहानी नहीं है। अकर्मक क्रिया के रचनाकार दोस्तों ये आपको याद करना है, है ना, यात्री हैं इनके रचनाकार। और भरतनाट्यम, त्रिया चरित्र, कसाईवाड़ा आदि जो दोस्तों शिवमूर्ति की कहानी मानी जाती है, सेवाराम यात्री, है ना। नई कविता परंपरा का तिरस्कार है और नई कहानी परंपरा का विस्तार है, ये कथन किसका है? नई का नई कविता परंपरा का तिरस्कार है और नई कहानी परंपरा का विस्तार है, ये कथन किसका है? एक सौ छब्बीस का आंसर आपको बताना है। नई कविता परंपरा का तिरस्कार है और नई कहानी परंपरा का विस्तार है, ये कथन किसका है? शैलेश मटियानी, महीप सिंह, है ना, नामवर सिंह या फिर राजेंद्र यादव। नई कविता परंपरा का तिरस्कार है और नई कहानी परंपरा का विस्तार है, ये कथन किसका है आपसे पूछा गया।
और ये कथन है दोस्तों किसका? राजेंद्र यादव। राजेंद्र यादव का ये कथन माना जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, ठीक है, राजेंद्र यादव का माना जाता है दोस्तों। अब और बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। अगला प्रश्न अपना क्या है, यहाँ पर आते हैं। नई कविता परंपरा का तिरस्कार है और नई कहानी परंपरा का विस्तार, ये राजेंद्र यादव का कथन था। कोठरी की बात के कहानी अद्भुत है, इसके लेखक कौन है? कोठरी की बात के लेखक कौन है? सभी लोग बताएंगे कोठरी की बात के लेखक कौन माने जाते हैं? कोठरी की बात के लेखक कौन माने जाते हैं? अज्ञेय, निर्मल वर्मा, कृष्णा सोबती या फिर रजनी गुप्ता। यानी कि 127 का उत्तर बताना है आपको। और बढ़िया सा आंसर है कोठरी की बात कहानी अद्भुत है, है ना, और इसके लेखक है कौन? अज्ञेय। अज्ञेय हैं, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है दोस्तों, सभी लोग बताएंगे। आपको बताना है कि नई कविता सीमाएं और संभावनाएं, नई कविता सीमाएं और संभावनाएं के रचनाकार कौन है? नई कविता सीमाएं और संभावनाएं के रचनाकार कौन है? जल्दी से जल्दी से बताना है आप लोग। और कोठरी की बात कहानी के लेखक हैं अज्ञेय जी, और इनके द्वारा रचित अन्य कहानी संग्रह में दोस्तों विपथगा, विपथ कब आ जाए ये अज्ञेय, परंपरा कितनी परंपरा है अज्ञेय, कोठरी की बात, शरणार्थी, अमर बल्लरी, जयदोल, ये तेरे प्रतिरूप, ये सारे माने जाते हैं, है ना। अब आपको बताना है दोस्तों, आप लोग सभी बताएंगे नई कविता सीमाएं और संभावनाएं इसके रचनाकार कौन हैं। देखते हैं कौन बताना है, जल्दी से बताइए। नई कविता सीमाएं और संभावनाएं के रचनाकार कौन है? देखते हैं कौन बता रहा है। बहुत बढ़िया, अनीता गौर जी, है ना। गिरजा कुमार माथुर, गिरजा कुमार माथुर की एक रचना है दोस्तों नई कविता सीमाएं और संभावनाएं, सीता जी बहुत बढ़िया, है ना। यहां पर आते अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कौन सी कहानी पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी कृत नहीं है? कौन सी कहानी पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी कृत नहीं है? 128 नहीं है बताना है। सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा, 11 वर्ष का समय या फिर उसने कहा था। कौन सी कहानी पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी कृत नहीं है?
और नहीं है आपसे पूछा है तब आपका उत्तर चला जाता है दोस्तों, क्या चला जाता है, है ना। ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की सुखमय जीवन तो है, बुद्धू का कांटा है, बोले सर उतना उसने कहा था। ये 11 वर्ष का समय नहीं है, ये तो शुक्ल जी की है, यानी कि सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। सी जिन्होंने लगाया उनका आंसर 11 वर्ष का समय राइट आंसर है। 11 वर्ष का समय कहानी गुलेरी जी की है दोस्तों, और इस कहानी के लेखक 11 वर्ष का समय के लेखक रामचंद्र शुक्ल जी हैं, है ना। जबकि सुखमय जीवन बुद्धू का कांटा उसने कहा था, ठीक है, है ना। ये 11 वर्ष का समय शुक्ल जी की कहानी है, ये गुलेरी जी नहीं है, इसके कहानी की गुलेरी जी नहीं है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी तो दोस्तों सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा और उसने कहा था, ये मानी जाती है ना। मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद नाम से सुशोभित करने वाले व्यक्ति का नाम बताना, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया। मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद नाम से सुशोभित करने वाले व्यक्ति का नाम बताना है, नाम क्या है? मुंशी दयानारायण निगम, है ना। बताइए, मुंशी अजायब लाल, मुंशी देवनारायण या इनमें से कोई नहीं, यानी कि 129 का आंसर मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद नाम से सुशोभित करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? यहां से सिस्टम तो सही है, है ना, यहां से सिस्टम सही है, पता नहीं क्यों आती है एक ही आवाज, है ना। यहां पर मुंशी दया नारायण माने जाते हैं, यानी कि ए नंबर। मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद नाम से सुशोभित करने वाले जो व्यक्ति का नाम है वो है मुंशी दया नारायण। क्या नाम है? दया नारायण। और एक ही तरफ आपका बिल्कुल सही उत्तर चला जाता है, एक नंबर आपका सही हो जाता है। मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद नाम से सुशोभित करने वाले जो व्यक्ति थे वो दया नारायण निगम थे दोस्तों। और ये जमाना पत्रिका के क्या थे? संपादक थे, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। निम्न में से राजेंद्र यादव की कहानी कौन सी है? राजेंद्र यादव की कहानी कौन सी है बताओ, है ना। जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना है वो सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें, है ना। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें, कोर्स में एडमिशन लेकर के अच्छे से क्रमबद्ध पढ़ सकते हो, रिकॉर्डेड कोर्स से पढ़ सकते हो, लाइव क्लास से पढ़ सकते हो, ट्रिकी वीडियो के माध्यम से भी पढ़ सकते हो, है ना। राजेंद्र यादव की कहानी कौन सी है ये आपसे पूछा गया, तो ये तो बिल्कुल सही है। राजेंद्र यादव की कहानी कौन सी है, कौन सी है? तो सभी लोग सही उत्तर की ओर जा रहे हैं, राजेंद्र यादव, है ना। ये राजेंद्र यादव, इनके बारे में सभी को पता है, मन्नू भंडारी के पति थे। और इन्होंने दोस्तों जो कहानी लिखी थी वो लिखी थी कौन सी? जहां लक्ष्मी कैद है। जहां लक्ष्मी कैद है, यानी कि बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। जहां लक्ष्मी कैद है कहानी किसकी है? राजेंद्र यादव। राजेंद्र यादव बोले सर वो है जहां लक्ष्मी कैद है, ठीक है। और दोस्तों लहरें और परछाइयां, एक दुनिया समानांतर देवताओं की मूर्तियां, खेल खिलौने, अभिमन्यु की आत्महत्या, ये मानी जाती हैं, ठीक है। अब देखो कमलेश्वर द्वारा रचित कहानियों में तलाश, राजा निर्वसिया, कस्बे का आदमी, है ना, खोई हुई दिशाएं, मांस का दरिया, ये मानी जाती हैं। मोहन राकेश द्वारा रचित एक और जिंदगी, इंसान के खंडहर, नए बादल, जानवर और जानवर, ये मानी जाती हैं। जैनंद द्वारा रचित कहानियों में एक दिन, हत्या, खेल, फांसी, अपना अपना भाग, बाहुबली और बातायन, ये मानी जाती है जैनेन्द्र की, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, अगले क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर देखेंगे। एक क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि लड़कपन था तब मैं उसके समकक्ष था, है ना, कोई भेद ना था, यह पद पाकर मैं केवल उसकी दया के योग्य हूँ, वह मुझे अपना जोड़ नहीं समझता, वह बड़ा हो गया है, मैं छोटा हो गया हूँ। यह प्रेमचंद द्वारा रचित गुल्ली गुल्ली डंडा, है ना, गुल्ली डंडा खेलते हैं सभी लोग, कहानी का अंश माना जाता है, ये आपसे पूछा गया था। बाकी अगले क्वेश्चन की ओर हम देखेंगे, कहानीकार प्रेमचंद युग में ही प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुका था, कौन सा कहानीकार है वो बताइए, सभी लोग बताएंगे कौन कहानीकार प्रेमचंद युग में ही प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुका था। और उत्तर चला जाता है आपका कहानीकार प्रेमचंद युग में ही प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुका था, और वो कहानीकार है दोस्तों जैनेन्द्र। कौन है? जैनेन्द्र कुमार, यानी कि आपका सी नंबर जो है वो बिल्कुल आंसर सही है, सी नंबर आपका राइट आंसर है, ठीक है। जैनेन्द्र कुमार आपका सही हो जाएगा यहाँ पर। और जैनेन्द्र ऐसे कहानीकार हैं जो प्रेमचंद युग में ही प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुके थे। जैनेन्द्र की कहानी के माध्यम से पहली बार हिंदी साहित्य में व्यक्ति को महत्व मिला। जैनेन्द्र द्वारा रचित कहानी संग्रह है फांसी, बातायन, दो चिड़िया, एक रात, नीलम देश की राजकन्या, ध्रुव यात्रा, पाजेब और जलसंधि, ये सभी मानी जाती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आगे देखते हैं हम, प्रेमचंद की किस कहानी में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन है? प्रेमचंद की किस कहानी में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन है? 133 का उत्तर, 133 में प्रेमचंद की वो कहानी कौन सी है? ऐप अभी तक किसने डाउनलोड नहीं किया? ऐप को सभी लोग डाउनलोड जरूर कर लें, ठीक है। ऐप को सभी लोग डाउनलोड कर लें। और दोस्तों जिनको भी कोर्स में एडमिशन लेना है, नीचे नंबर भी चल रहा है, संपर्क आप कर सकते हो, कोर्स में एडमिशन लेकर के अच्छी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। प्रेमचंद जी किस कहानी में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन है? 133 का उत्तर, और 133 में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन आपसे पूछा गया, उत्तर चला जाता है वो है दोस्तों ईदगाह। कौन सी है? ईदगाह। और डी नंबर। प्रेमचंद जी की किस कहानी में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन है? तो वो कहानी है ईदगाह, और डी नंबर आपका सही हो जाता है, डी उत्तर सही है। प्रेमचंद की कहानी ईदगाह में बाल चरित्र का अनोखा वर्णन है। बाल मनोविज्ञान पर आधारित ईदगाह कहानी प्रेमचंद की उत्कृष्ट रचना है। इसमें मानवीय संवेदना और जीवन जगत मूल्यों के तथ्यों को जोड़ा गया है, इसको याद रखेंगे, है ना। अब यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, आपको बताना है आ कहानी, सक्रिय कहानी, समांतर कहानी और सचेतन कहानी, इसके प्रवर्तकों के बारे में आपको बताना है कि इसके प्रवर्तक कौन-कौन हैं।
आ कहानी के प्रवर्तक कौन है, सक्रिय कहानी के कौन है, है ना, समांतर कहानी और सचेतन कहानी के प्रवर्तक कौन है। प्रवर्तकों की यहाँ पर सूची दी है, आपको सूची एक से सूची दो का मिलान करना है। और आ कहानी के कौन है, तो आ कहानी के आपको पता है दोस्तों गंगा प्रसाद विमल है। सक्रिय रहो वत्स तो राकेश वत्स हैं। समांतर रहती हैं दोस्तों कमल की तो कमलेश्वर, सचेत रहते हैं माही के बाद तो महीप से, है ना। तो इस प्रकार से आपका उत्तर चला जाता है ए नंबर, ठीक है, यानी कि आ कहानी के प्रवर्तक गंगा प्रसाद विमल हैं, ठीक है। सक्रिय कहानी के राकेश वत्स हैं, समांतर कहानी के दोस्तों कमलेश्वर हैं और सचेतन कहानी के प्रवर्तक कौन है, डॉक्टर महीप सिंह। महीप सिंह यानी कि आपका बी नंबर बिल्कुल सही हो जाता है, है ना, ये बी नंबर सही है, ए नंबर आपका राइट आंसर हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आ कहानी गंगा प्रसाद विमल, सक्रिय कहानी राकेश वत्स, समांतर कहानी कमलेश्वर और सचेतन कहानी ये महीप सिंह का, ठीक है। ये तो लगभग सभी लोगों को पता है, है ना। और अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। अब आपको बताना है दोस्तों, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, है ना, सभी लोग बताएंगे कि तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं। तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, सभी को आंसर बताना है जब तक हम आगे बढ़ेंगे। तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, लिखिए सभी लोग, तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं। तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, लिखिए, कौन बता रहा है सबसे पहले। तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं? और तुलनात्मक आलोचना के बताया अमृता जी ने पदम सिंह शर्मा, है ना। पदम सिंह शर्मा को तुलनात्मक आलोचना का जनक माना जाता है, है ना। और निम्न में से किस कहानी के लेखक प्रेमचंद नहीं है पूछा गया, तो नहीं है मैं दोस्तों ये होली का उपहार तो इनकी है, बड़े घर की बेटी भी है, मुक्ति मार्ग भी है, देवदासी नहीं है, है ना। देवदासी ये नहीं मानी जाती प्रेमचंद की, खैर कोई बात नहीं, देवदासी कहानी के लेखक प्रेमचंद नहीं है, है ना। देवदासी कहानी ये जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित कहानी मानी जाती है दोस्तों, जबकि होली का उपहार, मुक्ति मार्ग, बड़े घर की बेटी, ठीक है, ईदगाह है, ठाकुर का कुआं, कफन आदि कहानी के लेखक कौन है, प्रेमचंद। नीलम देश की राजकन्या किस विधा की रचना है? नीलम देश की राजकन्या किस विधा की रचना है? उपन्यास की, कहानी, आत्मकथा या फिर एकांकी की। नीलम देश की राजकन्या किस विधा की रचना है? 136 में, 136 में सभी को उत्तर बताना है, है ना। और फिर दोस्तों हम एक दो क्वेश्चन और आपसे पूछेंगे, है ना।
नीलम देश की राजकन्या। और उत्तर चला जाता है, ये है दोस्तों, बोले सर कहानी है। नीलम देश की राजकन्या कहानी विधा की रचना है और इस कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है दोस्तों? जैनेन्द्र कुमार, है ना। नीलम देश की राजकन्या, फांसी, बातायन, दो चिड़िया एक रात, ध्रुव तारा, पाजेब, जलसंधि, ये इनकी कहानियां मानी जाती हैं, ठीक है। अब दोस्तों आपको एक क्वेश्चन दिया जा रहा है, शिव प्रसाद सिंह के किस उपन्यास को व्यास सम्मान उन्नीस सौ बानवे में प्राप्त हुआ था? किस उपन्यास को व्यास सम्मान उन्नीस सौ बानवे में प्राप्त हुआ था? शिव प्रसाद सिंह के किस उपन्यास को व्यास सम्मान उन्नीस सौ बानवे प्राप्त हुआ था? शिव प्रसाद सिंह के किस उपन्यास को व्यास सम्मान उन्नीस सौ बानवे प्राप्त हुआ था? बताइए वो उपन्यास कौन सा है शिव प्रसाद सिंह का जिसे उन्नीस सौ बानवे में व्यास सम्मान मिला था, व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था? वो उपन्यास का नाम आपको बताना है, बताइए कौन बता रहा है, देखते हैं। बहुत बढ़िया सतीश जी, नीला चांद, मोहित जी। नीला चांद के लिए दोस्तों उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बानवे में इसे नीला चांद के लिए क्या मिला था? उन्नीस सौ बानवे में नीला चांद के लिए दोस्तों व्यास सम्मान मिला था। और नीला चांद शिव प्रसाद है ना, शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास माना जाता है। ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन हैं? ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन हैं? एक सौ सैंतीस का उत्तर। ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन हैं? ये एक सौ सैंतीस में सभी लोग बताएंगे, है ना। और एक दो क्वेश्चन और आपसे पूछे जाएंगे जिनके लिए आप लोग तैयार रहना, ठीक है। ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक लगभग सभी लोगों को पता है। उत्तर बिल्कुल सही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। ये नंबर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ग्यारह वर्ष का समय। सभी लोग लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को अपने मित्रों तक शेयर करिए। ये क्लास रोज रात्रि नौ बजे होती है, इसके पहले आठ बजे एक क्लास होती है और दोस्तों पेड क्लासें उसके पहले होती हैं, ठीक है। मतलब पेड मेंबर की जिन्होंने सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड किया है, ज्वाइन किया है उन्होंने, है ना। और यहाँ पर देखो दोस्तों ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं। एक प्रश्न आपके लिए है, हिंदी में जासूसी उपन्यासों का जन्मदाता किसे माना जाता है? हिंदी में जासूसी उपन्यास का जन्मदाता किससे माना जाता है? हिंदी में जासूसी उपन्यास का जन्मदाता किससे माना जाता है? हिंदी में जासूसी उपन्यास का जन्मदाता किससे माना जाता है? ये प्रश्न आपको बताना है। और जासूसी उपन्यास का जो जन्मदाता माना जाता है दोस्तों वो किसे माना जाता है?
जासूसी उपन्यास का जन्मदाता बताइए। देखते हैं कौन बता रहा है सबसे पहले जासूसी उपन्यास के जन्मदाता कौन माने जाते हैं। और रश्मि पाठक जी ने बताया है गोपाल राम गहमरी, है ना। बहुत बढ़िया ममता जी, एमसी, गीतिका जी, रमा जी, सुनील जी, गोपाल राम गहमरी को माना जाता है जासूसी उपन्यास के दोस्तों जन्मदाता। एक और क्वेश्चन बता पूछ रहे आपसे, है ना। अब आपको बताना है दोस्तों, अब सभी लोग बताएंगे चंद्रकांता उपन्यास किसका है, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है। एक और प्रश्न आपसे पूछा जाता है, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं। बढ़िया सा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है और बहुत बढ़िया। चंद्रकांता उपन्यास किसका है? ये दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप का लोगो है। इस प्रकार से आप प्ले स्टोर में सर्च करें सेल्फ स्टडी क्लासेस और इस सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड करके दोस्तों बढ़िया तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड किया है कि नहीं, और चंद्रकांता जो उपन्यास है वो देवकी नंदन खत्री का है, देवकी नंदन खत्री का है, ठीक है। बिल्कुल सही आंसर, सभी को धन्यवाद, है ना। अब दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग पढ़ते रहें, तैयारी करते रहें। राधिका जी, मोहित जी, मुकेश जी, योगा जी, है ना, आशु वर्मा जी, मंजू यादव जी, आकाश आकाश जी, ठीक है, पूनम जी, किरण जी, कुरैशी जी, जिग्नेश जी, आशा जी, पूनम जी, आरव मिश्रा जी, डॉली सेठ जी, आस्था सिंह, ओपी सिंह, सरिता, मयंक जी, गीतिका जी, ठीक है, अशोक जी और जसबीर जी, प्रियंका पांडे जी, दारसू, सोनू, सोनू कुमार जी, आशू जी, ठीक है, सिंपल सिंह जी, हार्दिक जी, मनीषा जी, गिल, ममता जी, रंजना शर्मा जी, जिग्नेश जी, स्वाति जी, बीनू जी, रोमा, है ना, बिल्कुल, ममता जी, लवली जी, श्रीलता जी, शैलेश जी, सभी को धन्यवाद। विजय लक्ष्मी, खुशी, रोमा जी, राजेश कुमार जी, रीनू जी, सुरेंद्र जी, प्रवीण ओझा जी, हेमलता जी, अनीता जी, ठीक है, मंजू, अमिता, मुकनत जी, सभी साथियों को धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और ये सेल्फ स्टडी क्लासेस का जिनने ऐप डाउनलोड नहीं किया वो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तों, है ना। और दोस्तों इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें, बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको ऐप पर भी मिलने वाला है। सतीश कुमार जी, है ना, मनीषा जी, रीनू, कविता, अशोक जी, जिग्नेश जी, दारसू राम, ठीक है, बिल्कुल, बीनू, मंजू जी, है ना, बिल्कुल, अर्शदीप, सोनू, कल्पना, दिव्या, अरुण राजपूत जी, सीता जी, प्रिया जयंत जी, मनीषा जी, सोनू सिंह जी, लोकेश जी, भागीरथ राम जी, प्रवीण ओझा, शिल्पा जी, राजेश कुमार यादव जी, बबीता यादव, ठीक है, और बिल्कुल रमन जी, शिखा जी, नीतू, अरुण जी, अशोक जी। नीचे नंबर भी चल रहा है, तो जिनको एडमिशन लेना है वो दोस्तों जानकारी ले सकते हैं और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। सुजाता राय जी, ठीक है, अशोक, योगा विद चिंटू जी, अशोक अशोक, है ना, वेरी गुड, प्रिंसेस अनी, मंजू, मेघा साहब, अमृता, ठीक है, आशु, रजित राम जी, दारसू, रमन जी, रीनू, नीरू, सरोज, सुनीता जी, शिखा जी, ठीक है, है ना, नमो नारायण जाट जी, विजय यादव जी, सोनू, ठीक है, अनीता, अनीता जी। धन्यवाद सभी साथियों को। 10 बजे Exampar में दोस्तों क्लास होती है, उसको सभी लोग देखें और इसी प्रकार से बढ़ते रहें, अध्ययन करते रहें, ठीक है। सेल्फ स्टडी क्लासेस इस परिवार को आगे बढ़ाते रहें, वीडियो को अपने प्लेटफॉर्म फेसबुक, सोशल मीडिया वाले प्लेटफॉर्म पर शेयर करते रहें, है ना। इतना तो सभी का कर्तव्य है कि एक एक शेयर तो ज़रूर अपने अपने फेसबुक, इंस्टा पे कर सकते हो। अर्शदीप जी, ठीक है, जसवीर, पूजा जी, सभी को धन्यवाद। जय हिंद।